तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पंजाब की, और आज की वीडियो में पंजाब के medical college के सीट्स की बात करेंगे, लेटेस्ट फीस स्ट्रक्चर की बात करेंगे और all India cut off rank की एनालिसिस करेंगे राउंड वन से लेकर के स्ट्रे राउंड तक। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Afsana and welcome to my channel the aid of learning. आज हम लोग बात करने वाले हैं government medical college in Punjab. अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। साथ ही साथ नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरे नए वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं all India institute of medical science Bathinda की। यहाँ पे राउंड वन से लेकर स्टे राउंड तक का कट ऑफ का एनालिसिस करते हैं। तो राउंड वन में देखिए कट ऑफ ये है, राउंड टू से अगर कंपेयर करेंगे तो, तो थोड़ा सा कट ऑफ लो हुआ है। जनरल का 1942 हुआ है, ओबीसी का 2886 था जबकि राउंड टू में 3004 रहा। ईडब्ल्यूएस का 3428 था जबकि राउंड टू में 3959 रहा। एससी का 23,271 रहा जबकि राउंड वन में 22,186 था। एसटी का 50,988 था राउंड वन में और राउंड टू में 51,303 हो गया। राउंड थ्री में देखिएगा तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आया, देख सकते हैं आप कि 42 से सिर्फ 73 चेंज हुआ है। ओबीसी में देखिएगा यहाँ पर कोई फ़र्क नहीं आया। ईडब्ल्यूएस में देखिएगा तो यहाँ पे भी कोई फ़र्क नहीं आया है। एससी में भी कोई फ़र्क नहीं आया, सिर्फ एसटी में चेंज हुआ है 55,959। स्टे राउंड में देखिएगा तो थोड़ा ज़्यादा फ़र्क है, जैसे कि पहले के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा है, 6,478 पे मिला है स्टे राउंड में। तो हम लोग बात कर लेते हैं फीस स्ट्रक्चर की। तो एम्स के फीस स्ट्रक्चर से सब वाकिफ़ होते हैं। एडमिशन फ़ीस है यहाँ का टू सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी एट, ये सिर्फ न्यू एस्पिरेंट्स के लिए मैं बता रही हूँ। हॉस्टल फीस है 4228, ये सिर्फ हॉस्टल और एडमिशन फ़ीस है। अदरवाइज़ जो मेस का फ़ीस होता है वो अलग होता है, तो वो कॉलेज पे डिपेंड करता है कि कहाँ का कॉलेज है। सीट की बात करेंगे, एम्स का सारा सीट ओपन सीट ही होता है और यहाँ पे टोटल सीट 100 ही है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं doctor B R Ambedkar state institute of medical science Mohali, और यहाँ पे टोटल सीट 100 है। इसमें स्टेट कोटा 85% और 15% ऑल इंडिया कोटा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा तो राउंड वन से राउंड स्ट्रे राउंड तक का अगर हम लोग कट ऑफ एनालिसिस करते हैं तो राउंड वन का देखिए ये है कट ऑफ पंजाब का कुछ ज़्यादा ही हाई जाता है। तो जनरल का कंपेयर कीजिएगा तो थोड़ा ज़्यादा डिफरेंस आया है, पर मार्क्स अगर आप देखिएगा तो मार्क्स तो बहुत ज़्यादा मार्क्स पे कट ऑफ ये रहेगा। राउंड टू का देखिएगा तो जनरल का 8449 है राउंड टू में और राउंड वन में 4540 पे ही सिलेक्शन बंद हो गया था। ओबीसी में 7000 गया था और राउंड टू में 10722 तक गया। ईडब्ल्यूएस में 5000 राउंड वन में था और 9606 राउंड टू में गया। एससी में 41,045 राउंड वन में था जबकि राउंड टू में 68,426 गया। और एसटी में भी काफ़ी ज़्यादा चेंज तो नहीं आया है, 65,000 राउंड वन में था, 69,000 राउंड टू में गया। राउंड थ्री का सीट अलॉटमेंट जो सीट लास्ट सीट मिली है 8865 पे, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। राउंड थ्री का ज़्यादा फ़र्क नहीं आया है, किसी भी स्टेट को उठाकर देख लीजिएगा तो। स्ट्रे राउंड में थोड़ा ज़्यादा फ़र्क आया है। यहाँ पर अगर हम लोग ओबीसी की बात कर लेंगे तो यहाँ पे भी देख लीजिए 11,968 ही तक गया है, ईडब्ल्यूएस में 12,000 तक गया है।
और एससी में eighty seven thousand seven forty nine तक गया और एसटी में वन लाख, यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा चेंज एसटी में आया है, one lakh twenty thousand one hundred eighty six तक गया है। स्टे राउंड में देखिएगा तो जनरल का two thousand twenty thousand four hundred eighty five, मैंने कहा ना स्टे राउंड में थोड़ा ज़्यादा चेंज आया है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि बहुत कम मार्क्स पे सिलेक्शन हो गया है। ओबीसी में भी चेंज आया है twenty two thousand eight hundred forty five. E W S में कोई चेंज नहीं, एससी में चेंज आया है lakh seven thousand two hundred twenty four तक कट ऑफ गया है। नेक्स्ट है Government Medical College अमृतसर, यहाँ पे सीट है टू फिफ्टी। यहाँ पे राउंड वन से स्टे राउंड तक की कट ऑफ एनालिसिस कर लेते हैं। तो यहाँ पे राउंड टू में देखिएगा तो काफ़ी ज़्यादा चेंज नहीं है, four thousand nine eighty two था और राउंड राउंड टू में जनरल का seven thousand nine hundred seventy two ही रहा। ओबीसी में इलेवन थाउजेंड नाइन्टी सेवन गया, जबकि राउंड वन में seven thousand eight hundred fifty five था। ई डब्ल्यू एस में eleven thousand three hundred seventy seven गया। एस सी में फिफ्टी नाइन थाउजेंड था, जबकि एस सी का राउंड टू का cut off seventy four thousand eight hundred thirty five गया। एस टी में ninety eight thousand five hundred seventy six तक गया। अगर दूसरी तरफ राउंड थ्री की बात करते हैं तो राउंड थ्री में भी कट ऑफ ज़्यादा चेंज नहीं आया। मैंने बताया ना राउंड थ्री तक ज़्यादा कट ऑफ चेंज नहीं आया है, थोड़ा चेंज आया अभी तो स्ट्रे राउंड में आया है। जनरल का nine thousand nine hundred ninety one तक सीट अलॉटमेंट हुआ है, ओबीसी का थर्टीन थाउजेंड फोर नाइन्टी फोर तक कट ऑफ गया है, ईडब्ल्यूएस का eleven thousand seven eighty six, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। एससी का eighty four thousand two hundred nine तक गया है और एसटी का one lakh one thousand one hundred forty six तक गया। स्टे राउंड में देखिएगा तो जनरल का देखिए काफ़ी ज़्यादा चेंज आया है, टेन थाउजेंड का फ़र्क आया है राउंड थ्री से, nineteen thousand seven hundred thirty nine पे सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी का twenty two thousand three hundred eighty seven पे सिलेक्शन हुआ, जबकि राउंड थ्री में सिर्फ थर्टीन थाउजेंड पे ही क्लोज हो गया था। और ईडब्ल्यूएस में कोई चेंज नहीं आया, एससी में चेंज आया है, one lakh twenty two thousand six hundred seventy two पे सिलेक्शन हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं Government Medical College पटियाला की। तो यहाँ पे सीट है टू ट्वेंटी फाइव। इस टू ट्वेंटी फाइव सीट में eighty five percent seat seat state quota और फिफ्टीन परसेंट ऑल इंडिया कोटा है। यहाँ पर all India cut off rank के एनालिसिस करते हैं। राउंड वन का कट ऑफ देखिए बहुत ज़्यादा हाई गया है पटियाला का भी, और यहाँ पे राउंड टू में देखिएगा तो जनरल का five thousand one hundred fifty three गया है, जबकि जनरल का राउंड वन में three thousand seven hundred fifty two था। ओबीसी का ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ten thousand one hundred ninety seven गया है, ईडब्ल्यूएस का nine thousand two hundred thirty three गया, एससी का sixty thousand five hundred ninety four गया और एसटी में भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है, एटी सिक्स थाउजेंड था राउंड वन में, राउंड टू में ninety nine thousand two hundred eighty six तक ही गया है। दूसरी तरफ राउंड थ्री में देखिए तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सिक्सटी सेवन हंड्रेड फाइव तक गया है, ओबीसी में इलेवन थाउजेंड तक गया है, ईडब्ल्यूएस में नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड थर्टी तक गया है और एससी में सेवेंटी एट थाउजेंड तक गया है और एसटी में one lakh ten thousand three hundred six तक गया है। स्टे राउंड में देखिएगा तो जनरल का यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, स्टे राउंड में पटियाला का seven thousand three hundred ninety eight तक गया, ओबीसी में कोई चेंज नहीं आया, ईडब्ल्यूएस में काफ़ी ज़्यादा चेंज आया है twenty one thousand one twenty nine, SC में भी काफ़ी चेंज आया है one lakh eighteen thousand three hundred forty one. अब हम बात करते हैं गुरु गोबिंद सिंह Medical College फरीदकोट, और यहाँ पे पंजाब में अगर देखिएगा तो सबसे ज़्यादा लो कट ऑफ यहीं, मतलब अदर के मुकाबले यहाँ पे लो कट ऑफ जाता है। सीट है वन ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे कट ऑफ एनालिसिस कर लेते हैं। तो ये है राउंड वन का कट ऑफ। राउंड टू में देखिएगा तो nine thousand six hundred sixty five पर सिलेक्शन हुआ है लास्ट। ओबीसी का eleven thousand nine hundred sixty eight पे हुआ है लास्ट। ईडब्ल्यूएस का पहले एट थाउजेंड था, अब twelve thousand seven eighty four पे लास्ट हुआ है। एससी का सिक्सटी थाउजेंड था राउंड वन में और राउंड टू में seventy eight thousand three hundred twelve पर सिलेक्शन हुआ है। एसटी का भी बहुत ज़्यादा नहीं, फिर भी चेंज आया है, ten thousand one lakh three thousand two hundred sixty six. Round three में देखिएगा तो eleven thousand three hundred forty six तक जनरल का गया, ओबीसी का fourteen thousand one hundred sixty three तक गया, ईडब्ल्यूएस का fourteen thousand four hundred forty seven तक गया और एससी का eighty three thousand one hundred seven तक गया और एसटी का one lakh eight thousand four hundred ninety five तक गया। बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा है। स्ट्रे में देखिएगा तो थोड़ा ड्रास्टिक चेंज आया है, लेकिन मार्क्स तो फिर भी ज़्यादा ही है। जनरल का two thousand two hundred seventeen पर सीट मिली है जनरल को। अब हम लोग बात करते हैं फ़ीस स्ट्रक्चर की। तो फ़ीस स्ट्रक्चर वैसे स्टेट कोटा वाले भी बताया है, लेकिन यहाँ पे भी मैं बता दे रही हूँ। फ़ीस जो है एडमिशन के टाइम में छः मंथ का फ़ीस लिया जाता है और वो होता है एटी सेवन थाउजेंड इस बार का है, ठीक है। तो मैं बता दूँ फर्स्ट ईयर में one lakh seventy four thousand लगता है, सेकेंड ईयर में जाइएगा तो one lakh twenty one thousand लगेगा, थर्ड ईयर में जाइएगा तो टू लाख एट थाउजेंड लगेगा और फोर्थ ईयर में जाइएगा तो two lakh twenty six thousand लगेगा, फिफ्थ ईयर में जाइएगा वन लाख सिक्स थाउजेंड लगेगा। जी बिल्कुल, पंजाब का इतना ही ज़्यादा फ़ीस है, मैं क्या कर सकती हूँ। जो भी फ़ीस स्ट्रक्चर था मैंने आपसे शेयर कर दिया है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Bye bye, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।